वीडियो शुरू होने से पहले मुझे ये बताएं कि आप में से किस किस ने कैनवा का अकाउंट बना लिया है, कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? I hope कि सब लोग ठीक होंगे। आज हमारे कैनवा के कोर्स का दूसरा लेक्चर है। इसमें मैं आपको ये सिखाऊंगा कि कैसे आपने कैनवा एडिटर को इस्तेमाल करना है, कैनवा में टेम्पलेट्स क्या होती हैं, उन टेम्पलेट्स को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हो और उन टेम्पलेट्स के साथ आप कौन-कौन से डिज़ाइन बना सकते हो। अगर आपने कंप्लीट समझना है कैनवा क्या चीज़ है तो आप मेरी पिछली वीडियो भी देखें और जो आने वाली वीडियोस हैं वो भी लाजमी देखें, क्योंकि ये कंप्लीट कोर्स होने वाला है और बिल्कुल फ्री होने वाला है। और ये वाली वीडियो भी एंड तक लाजमी देखें, क्योंकि अगर आपने स्किप कर दिया तो बीच में से कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे फिर आपको समझ नहीं आता। चलें जी, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
ये आगे जी हम लॉगिन करने के बाद कैनवा डॉट कॉम में, और ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि कैनवा के ऊपर अकाउंट कैसे बनाना है, ये सारी टेम्पलेट्स क्या चीज़ें होती हैं, कैनवा क्या बला है, वो अगर आपको नहीं समझ आई तो आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो आज मैं आपको ये सिखाऊंगा कि कैनवा के साथ आपने टेम्पलेट्स किस तरह बनानी है और जो कैनवा का एडिटर है जिसमें सारी एडिटिंग होती है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, वो सारी आज मैं आपको सिखाऊंगा। तो चलें आज मैं आपको ये सिखाता हूँ कि आपने यूट्यूब थंबनेल किस तरह बनानी है। बाकी चीज़ों की एडिटिंग भी उसी तरह है, चाहे वो फेसबुक पोस्ट हो, इंस्टाग्राम पोस्ट हो, एडिटिंग सबकी एक जैसी होती है, बस उनके साइज़ का फ़र्क होता है। ठीक है, टूल्स वही इस्तेमाल होने हैं, उसी तरह कलर चेंज होना है, उसी तरह टेक्स्ट चेंज होना है, उसी तरह इमेजेस चेंज होनी है। इसलिए मैं सिर्फ आपको एक करके दिखा दूंगा कि यूट्यूब थंबनेल कैसे बनानी है। बाकी आपने जो फेसबुक पोस्ट है, इंस्टाग्राम पोस्ट है, वो आपकी मर्जी है, जो मर्जी आप बना सकते हो। ठीक हो गया। इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, आपने क्या करना है, आपके पास ही ऊपर एक बटन आ रहा है बड़ा सारा, क्रिएट अ डिज़ाइन, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ ये नीचे आ रहा है यूट्यूब थंबनेल, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जो भी आपने बनाना है ना, जो भी टेम्पलेट बनानी है, जो भी डिज़ाइन बनाना है, फेसबुक पोस्ट है, इंस्टाग्राम पोस्ट है, फेसबुक स्टोरी है, इंस्टाग्राम स्टोरी है, आपने सिर्फ यहाँ पर सर्च कर लेना है। ठीक है, जैसे मैं सर्च करता हूँ इंस्टाग्राम, जैसे मैंने इंस्टाग्राम सर्च किया, ये देखें मुझे सारा कुछ खुद ही ये दिखा रहा है, Instagram post, Instagram video, Instagram profile picture. ठीक है, तो जो भी चीज़ आपने बनानी है सिंपली यहाँ पे सर्च करना है, ये आपको दे देगा ऑप्शन, आपने क्लिक करना है और वही साइज आपके पास आ जाएगा, उसी हिसाब से आपके पास टेम्पलेट्स आ जाएंगी। क्योंकि मैंने बनानी है यूट्यूब थंबनेल, तो मैं सर्च करता हूँ यूट्यूब, ये देखें खुद ही इसने मुझे नीचे ऑप्शंस दे दिए, YouTube banner, YouTube channel logo, YouTube display ad, YouTube display ad, YouTube live stream video, YouTube thumbnail. हम बनाएंगे यूट्यूब थंबनेल, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ।
जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये देखें आपके सामने ओपन हो गया एडिटर। यहाँ पर हम अपनी सारी एडिटिंग करेंगे। ये साथ आपको काफ़ी सारी जो टेम्पलेट्स हैं, फ्री टेम्पलेट्स बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, वो भी दिखा रहा है। और उसके अलावा ये जो है ये कैनवा एडिटर है सारा, यहाँ पर आपकी सारी एडिटिंग होगी। और सबसे जो बेस्ट और बेहतरीन तरीका है वो ये है कि आपने यहाँ से कोई भी टेम्पलेट उठानी है, और यही काम करते हैं लोग, टेम्पलेट उठा के उसमें अपने हिसाब से एडिटिंग करते हैं, कलर चेंज करते हैं, इमेज चेंज करते हैं, टेक्स्ट चेंज करते हैं, और आपकी बनी बनाई टेम्पलेट रेडी हो जाती है। तो यहाँ से लेट से ये वाली टेम्पलेट मैं उठाना चाहता हूँ, सिंपली मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर माउस ले जाके क्लिक कर दूंगा। ये टेम्पलेट आ गई मेरे पास इधर। अब मैंने क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि ये जो टेम्पलेट है सबसे पहले मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करूँ। उसके लिए मैं क्लिक करूँगा इसके ऊपर। जैसे मैंने क्लिक किया और मैं इसका कलर चेंज करना चाहता हूँ, ये आपको ऊपर ये कॉर्नर में नज़र आ रहा है ऑप्शन बैकग्राउंड कलर का, इसके ऊपर क्लिक करें। मैं येलो करना चाहता हूँ, ये देखें येलो बैकग्राउंड हो गया, ठीक हो गया। ऐसे आप कलर चेंज कर सकते हो। और इसके अलावा अब मैं चाहता हूँ कि ये जो टेक्स्ट है ना मेरे पास, ये मैं चेंज करना चाहता हूँ। अट्रैक्टिव है, मैं इसकी जगह ऑसम कर देता हूँ। ये देखें उसके ऊपर क्लिक किया, सिंपली आपने टेक्स्ट चेंज कर दिया उसका। ऐसे ही आप ये नीचे वाला टेक्स्ट चेंज कर सकते हो। अब आप चाहते हो मैं इस वाले टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहता हूँ, इस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक किया, ऊपर गए, ये देखें ये ए लिखा आ रहा है आपके पास, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी आपने कलर रखना है इसका वो कलर रख दें आप अपनी मर्जी से। कलर चेंज हो गया टेक्स्ट का। अब आप करना चाहते हो इस टेक्स्ट का साइज चेंज, ये आपके पास ऊपर आ रहा है ऑप्शन, ठीक है। यहाँ से आप इसका साइज चेंज कर सकते हो, अपनी मर्जी से छोटा बड़ा कर सकते हो, जो भी साइज आपको चाहिए, ठीक है। यहाँ से आपका साइज चेंज हो गया। अब आप इसका फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हो कि इसका फ़ॉन्ट कौन सा है, उसके लिए साइड पे आपके पास ऑप्शंस आ रहे हैं फ़ॉन्ट के, इसके ऊपर क्लिक करें। ये देखें इसने आपको इतने सारे ऑप्शंस दे दिए। मैं फ़ॉन्ट चेंज करना चाहता हूँ, जो भी फ़ॉन्ट मैं लेना चाहता हूँ उसके ऊपर क्लिक करूँगा। ये देखें मेरे पास फ़ॉन्ट चेंज हो गया। कोई और करना चाहता हूँ मैं और कर लेता हूँ, ठीक है। इस तरह आप फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हो। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि ये जो इमेज है ना ये चेंज हो जाए। उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए दो तरीके हैं। एक तो आप अपनी इमेज अपलोड कर सकते हो अगर आपका क्लाइंट कहता है, या आपने अपनी इमेज अपलोड करनी है वो अपलोड करके इधर लगा सकते हो, या कैनवा के ऊपर भी काफ़ी सारी इमेजेस आपको मिल जाती हैं। कैनवा से इमेजेस आपने किस तरह लेनी है, उसके लिए आप साइड पे जाओगे, ये आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है एलिमेंट्स का, इसके ऊपर आपने क्लिक किया। जैसे ही आपने इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ आप सर्च करोगे पर्सन, ठीक है, कोई कोई भी इमेज सर्च कर सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है ग्राफिक्स का। ग्राफिक्स मतलब जो एनिमेशंस वगैरह होती हैं, जैसे ये आपको नज़र आ रही हैं। फोटोज़ मतलब जो फोटोज़ होती हैं, जो सिंपल फोटोज़ होती हैं। हमने फोटो लगानी है तो यहाँ से फोटो वाला ऑप्शन चूज़ कर लेंगे। अगर आप यहाँ पे ये वाली इमेज चेंज करना चाहते हो, आप सिंपली क्या करोगे, यहाँ से ये वाली इमेज उठाओगे, ये देखें ला के यहाँ पे ड्रॉप कर दी, इमेज चेंज होगी। ये वाली लगानी है इमेज आपने, ये लगा दो। अगर आपने अपनी इमेज अपलोड करनी है उसके लिए आपने क्या करना है, ये एलिमेंट्स के बिल्कुल नीचे ऑप्शन आ रहा है अपलोड्स का, इसके ऊपर क्लिक करें। जैसे इधर आए आप, यहाँ ये ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको अपलोड फाइल का, इसके ऊपर क्लिक करें। आपके कंप्यूटर में जो भी आपके पास इमेज पड़ी होगी यहाँ से आप अपलोड करोगे। अपलोड करके आप यहाँ पर सेम उठाओगे, यहाँ से ला के इधर ड्रॉप कर दोगे, आपके पास इमेज हो जाएगी चेंज। ठीक हो गया। तो ये कुछ ऑप्शन है, बेसिक ऑप्शंस, जिनको इस्तेमाल करके आप ये वाली सारी एडिटिंग कर सकते हो। अगर आपने ये वाला टेक्स्ट है इसको बोल्ड करना है, ये बोल्ड हो गया, इसको आइटैलिक करना है, आइटैलिक हो गया, इसके डायरेक्शन चेंज करनी है, ये देखें अलाइनमेंट, यहाँ से वो आप कर सकते हो। तो ये कुछ बेसिक सेटिंग्स हैं। और अगर आपने एनिमेट करना है इसको, इसमें कोई एनिमेशंस डालनी है टेक्स्ट में, यहाँ ऊपर आपके पास ऑप्शन आ रहा है एनिमेट का, इसके ऊपर क्लिक करें, ये देखें, ठीक है, ये एनिमेशन ऐसे डाल सकते हो, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगर आप इमेज बना रहे हो तो ये एनिमेशन की ज़रूरत ही नहीं है आपको। अगर आपका क्लाइंट बोले आपको तो आप एनिमेशन डाल दो, अगर नहीं बोले तो इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक हो गया। ये थी जी बेसिक सेटिंग्स कि आपका कैनवा एडिटर किस तरह काम करता है, आपने टेम्पलेट को कैसे उठा के उसमें चेंजेस करनी है, और बाद में आपने टेक्स्ट कैसे चेंज करना है, कलर कैसे चेंज करना है, बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है, इमेज कैसे चेंज करनी है, अगर अपनी इमेज है तो इमेज को अपलोड किस तरह करना है। ठीक है, और ये वाला काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। कैनवा का मोबाइल ऐप भी है, सिंपली आप प्ले स्टोर या आईफोन के ऊपर जाके सर्च करोगे कैनवा, C A N V A, तो आपके पास इनका ऐप आ जाएगा। ऐप के ऊपर आप सिंपली जिन डिटेल्स के साथ यहाँ पर लॉगिन किया होगा वही डिटेल्स उधर दे के लॉगिन करोगे और अपनी एडिटिंग स्टार्ट कर दोगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही था कि आपने कैनवा के साथ एडिटिंग किस तरह करनी है, कैनवा की टेम्पलेट्स को किस तरह यूज़ करना है, उनमें चेंजेस किस तरह करनी है, कलर्स, फोटोज, एवरीथिंग किस तरह आपने चेंज करनी है। ठीक है, और अगर आपको ये नहीं पता कि कैनवा क्या चीज़ है और कैनवा पे अकाउंट कैसे बनाना है तो आप पिछली वीडियो देखें, और इस कोर्स में और भी काफ़ी सारी मज़ेदार चीज़ें आने वाली हैं, एडवांस्ड किस्म की चीज़ें, उसके लिए आप ये वाला कोर्स कंप्लीट देखें, इसमें आगे इंशाल्लाह और भी वीडियोस आएंगी। कैनवा बहुत अच्छी स्किल है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत करते हो। जितनी आप मेहनत करोगे आप उतनी ज़्यादा इससे अर्निंग कर लोगे।
अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दें। तो नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।